गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, खबरों में खबर क्या है आज की खबर में आप सबका स्वागत है। मैं हूं विशाल सरीन। आइए चलें कुछ नई खबरों की तरफ। Dharamshala में होने वाली Investor meet से पहले ही हिमाचल सरकार ने सतहत्तर हज़ार सात सौ करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट का आंकड़ा छू लिया है और अब Dharamshala में होने वाली मीट तो महज एक औपचारिकता ही बनकर रह गई है। बहुत अच्छे JaiRam सरकार, बस अब इतना ही है कि ये सारी इन्वेस्टमेंट या एमओयू जो साइन हुए ये धरती पर भी उतर आए तो आपकी सरकार की तो बल्ले बल्ले। स्मार्ट सिटी ही की तरह स्मार्ट सिटी पर काम करने वाले भी काफ़ी स्मार्ट हैं। जी हाँ, पिछले कल ही एक मीटिंग में डिसाइड हुआ है कि स्मार्ट सिटी कन्सल्टेंट को अब बदल दिया जाएगा क्योंकि वो 21 crore रुपया मांग रहे थे, जो कि सरकार को काफ़ी ज़्यादा लगा है। अब इस मीटिंग के तहत जो नए कन्सल्टेंट रखे जाएंगे वो मल्टीपल होंगे और एक कन्सल्टेंट की बजाय कई कंसल्टेंट्स को ये काम मिलेगा, जिससे कि कई तरह के एक्सपीरियंसेस सरकार को मिल पाएंगे। साथ ही सरकार 21 crore से कम पैसा खर्च करके वही काम ले पाएगी। जी, shimla जल प्रबंधन निगम लोगों को साफ पानी तो नहीं दे पाया, पर कम से कम मर्ज एरिया में पानी की दरों को कम करने के लिए राजी तो हो गया। पिछले कल ही एक मीटिंग में एसजेपीएनएल के अधिकारियों ने यह बात मानी कि वह पानी की दरें मर्ज एरिया में कम कर दी जाएंगी। हालांकि उन्होंने ये नहीं बताया कि rate कितने कम होंगे और ये दरें कब या किस तारीख से कम होनी शुरू हो जाएंगी। यार कब बनेगी ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी? पिछले 10 साल से राजनीति का शिकार हुई ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी अभी भी अधर में अटकी है। जी हाँ, खबर ये आई है कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी द्वारा भेजी गई डीपीआर दिल्ली में मंत्रालय द्वारा रिजेक्ट कर दी गई है और कारण ये बताया गया है कि जहां मंत्रालय ने 500 crore रुपए की डीपीआर बनाने के लिए कहा था, वहीं सेंट्रल यूनिवर्सिटी ने लगभग 1400 crore की डीपीआर बनाई और इसी वजह से वह रिजेक्ट हो गई है। उम्मीद करते हैं कि जल्द ही ये डीपीआर दोबारा बन के जाएगी और अब की बार सेंट्रल यूनिवर्सिटी की ये डीपीआर रिजेक्ट नहीं होगी। दोस्तों, पानी की समस्या सिर्फ shimla में नहीं है, बल्कि सोलन और उसके आसपास के इलाकों को भी पानी बहुत ज़्यादा सताता है और इस हद तक सताता है कि वहाँ पानी तीसरे दिन और कभी-कभी चौथे दिन भी सप्लाई किया जाता है। इसी के रहते धारों की धार में एक अठतीस हज़ार लाख लीटर का टैंक सरकार ने इसको रिपेयर करवाने की ठान ली है, जो कि जल्द रिपेयर हो जाएगा और इसके साथ पानी की समस्या को दूर करने में मदद करेगा। हालांकि सवाल वहीं अटका है कि अभी तक ये नहीं बताया गया कि टैंक की रिपेयर कब से शुरू होगी और कब तक खत्म हो जाएगी और ये टैंक जनता की सर्विस में कब से आएगा। तो फ्रेंड्स, ये थी खबरों में खबर। क्या है आज की खबर? देखते रहिए हमारा ये यूट्यूब चैनल या फिर पढ़िए हमारा न्यूज़पेपर www.himachalscape.com पे। खुश रहिए, कल फिर मिलेंगे। धन्यवाद।